हेलो गाइज, अब यह हम सड़े 3400 मीटर की हाइट पर पोच चुके हैं और लगबग गंगोतरी से 5 किलो मिटर आ गया चुके हैं रस्ता बहुत ही रोमांचिक है जिसके कारण हमें बहुत समलके चलना पड़ रहे हैं मेरा दोस्त विकास और मैं विशाल पंडवाडा इन दूरगम रस्तों के सहरे गोमुक की यातरा कर रहे हैं जिससे हम अपने आपको सुरक्षित रखकर इन पत्थरों पर पैर रखके चल रहे हैं यह रस्ता काफी रोमांचिक है इस रस्ते पर काफी जड़ी बूटी आई है जिनका मैं पता नहीं है एक जड़ी बूटी है जिसको पाड़ी तुलसी बोलते हैं जो की यह है इस तुलसी के काफी फाइदे हैं इस तुलसी को अगर आप हायल्टी तुट पर जाते हो और अपने नाक्स के उपर लगा के सूंगते हो तो इससे आपके लंग्स बे काफी स्ट्रोंगनेस मैसूस होगी विकास कैसे लग रहा भाई यह भाई विकास मेरा दोस्त बच्पन का मैं और विकास हम दो नहीं पंडवला कला गाओं से इस गोमु की यातरा का लुप्त उठाने के लिए हैं च्वार किसी के बसकी है नहीं सब गाओं में रहना चाहते हैं बार किसी के बसकी नहीं निकलना इसलिए मैर मेरा दोस्त विकास जो कि पीछली साल का बदरिनाथ गए बदरिनास से फिर हम उसके अपोजिट साइड में नीलकंड परवत है जो की बदरिनास से 10 किलोमेटर की आइट पर है और लगबग सड़े 5,000 जार मीटर की आइट है वहाँ पर भी ये मेरे साथ में गया था ट्रेकिंग करने के लिए पिछले साल हमारे एक दोस्त है आशू य अगली बार हमारे साथ में नजारा बहुत ही अच्छा है कि ट्रेकिंग मस्त एक नंबर गी एडवंचर फुल है मजे कती बाई ऐसे मजे आप आउटर कंट्री में भी जाके नहीं ले सकते जैसे आप यहां पर उठा सकते हो इस इन वादियों का लुप्त कोई नेक इंसान होगा जो उठा पाएगा क्योंकि आदे बंदे तो गंगोतरी से वापिस हो जाते हैं क्योंकि गंगोतरी से गोमुक की दूरी लगवख 20 किलोमेटर है और काफी हाइट पर है जो कि 6000 मीटर की हाइट है सी लेवल से और रस्ते काफी दुर्गम है इन रस्तों पर चलना काफी कठीन है यह चीड के पेड़े हैं और आगे GMBM की Guest House और Forest Guard वालों ने अपनी चोकिया बनाई हुई है यह उपर पाड़ों पर बरपड़ी हुई है बहुत अच्छा एडवंचर भाई इस एडवंचर का लुप्त उठाने के लिए आपको यहाँ पराना पड़ेगा यह दो भाई ओर है तीन यह भी आ रहे भाई एडवंचर उठाने एडवंचर का मजा लेने के लिए